हेलो दोस्तों, वेलकम बैक. आज की मूवी बड़ी मज़ेदार है। इसमें इतने ट्विस्ट, इतनी हैपनिंग, इतनी मिस्ट्री है कि ये कहीं पे भी बोर नहीं करती। मगर सच कहूँ, इसे एक्सप्लेन करने में बड़ी मेहनत लगी, तो प्लीज़ इसे एंड तक देखना। तो चलो एक्सप्लेनेशन स्टार्ट करते हैं। जापान में इतने क्राइम बढ़ चुके हैं कि अब नई लॉ सिस्टम जारी की गई है, जिसे बेंच ट्रायल सिस्टम का नाम दिया गया है, जिसमें प्रोसिक्यूशन यानी सरकारी वकील और डिफेंस वकील, इन्हें ओपन कोर्ट में तीन दिन का वक्त दिया जाता है। तीसरे दिन जज किसी भी हालत में अपना फैसला सुनाता है। तो इसी माहौल में एक नौसिखा वकील है जिसका नाम है फिनिक्स, जो मिया नाम के एडवोकेट का असिस्टेंट है। फिनिक्स कोर्ट में छोटे मोटे केस लड़ता है, मगर जब भी किसी मुद्दे पे अटक जाता है, मिया आके उसकी मदद करती है। तो ऐसी ही एक केस में फिनिक्स और मिया फिनिक्स के दोस्त हैरी को एक केस से छुड़ाते हैं, जिससे खुश होकर हैरी मिया को एक एंटिक पीस गिफ्ट करता है, जो दरअसल एक घड़ी है। अब हमारे सामने माइल्स नाम का सरकारी वकील आता है, जो कभी कोई केस नहीं हारा। माइल्स डर्टी ट्रिक्स खेल के केस जीतने के लिए जाना जाता है, जिससे उसका गुरु कर्मा हमेशा उस पर नाराज रहता है। कर्मा उसके जमाने का बहुत बड़ा अटर्नी था। वो अपने 40 साल के करियर में कभी कोई केस नहीं हारा। अब कर्मा चीफ प्रोसिक्यूटर है। माइल्स कर्मा जैसा सरकारी वकील बनना चाहता है। यहाँ मिया को भी अभी भी 15 साल पुराना डी एल सिक्स नाम का केस सता रहा है, क्योंकि उस वक्त उस केस को सॉल्व करने के लिए पुलिस ने उसकी मां मिस्टी की हेल्प ली थी, जो एक शमन थी, यानी भूत और इंसान के बीच की मीडियम। मिस्टी ने विक्टिम की आत्मा से यानी माइकल से कांटेक्ट करके उसके खूनी का नाम जान लिया था। माइकल उस वक्त डी एल सिक्स केस में डिफेंस वकील का काम कर रहा था, मगर उसका खूनी यानी यान्नी कोर्ट से रिहा हुआ था। उसके दो दिन बाद मिस्टी का यानी मिया की माँ का मर्डर हुआ। मिया को लगता है कि इस केस में कोई गहरा राज छुपा हुआ है। तो एक रात मिया इसी केस के बारे में सोच रही होती है कि तभी उसके दिमाग में कोई बात आती है। वो चोरी छुपे कोर्ट के एविडेंस रूम में जाती है और वहां से पंद्रह साल पहले मर्डर में इस्तेमाल की गई बुलेट और उसके रिपोर्ट को हासिल करती है, मगर उस पर किसी की नजर है। अब मिया जब अपने ऑफिस लौटती है तो कोई उस पर हमला करता है। उसके कुछ ही पलों बाद फिनिक्स मिया के ऑफिस आता है तो देखता है मिया का मर्डर हुआ है और पास ही घबराई हुई हालत में उसकी सिस्टर माया भी है। तभी पुलिस वहां आती है। इस मर्डर का एक चश्मदीद गवाह भी है जो बराबर सामने वाली होटल रूम में रहता है। तो उस गवाह ने यानी रॉबर्ट ने ही पुलिस को इन्फॉर्म किया होता है। रॉबर्ट के कहने के अनुसार माया ने मिया का मर्डर किया है। पुलिस डिटेक्टिव जेम्स को मिया की लाश के पास एक पेपर मिलता है जिस पर खून में माया शब्द लिखे होते हैं, जो पेपर दरअसल लाइट स्टैंड का बिल होता है। तो अब माया को अरेस्ट किया जाता है। माया भी अपनी माँ की तरह एक शमन है। माया फिनिक्स को बताती है कि उस रात उसकी सिस्टर को उनकी माँ के मर्डर को लेके कुछ सबूत मिले थे, उसी के लिए उसने उसे ऑफिस बुलाया था। माया की बातों में फिनिक्स को सच्चाई नजर आती है तो वो उसका वकील बनने तैयार होता है।
जेम्स फिनिक्स से कहता है कि कोर्ट में वो केस जीत नहीं सकता क्योंकि सरकार की तरफ से माइल्स केस लड़ने वाला है। यहाँ पता चलता है कि बचपन में फिनिक्स, माइल्स और हैरी तीनों बेस्ट फ्रेंड थे। अब कोर्ट में केस शुरू होता है। डिटेक्टिव जेम्स कोर्ट को बताता है कि उसे मिया की लाश के पास उसने अपने खून से लिखी नोट मिली जिस पर माया का नाम था और मरने वाला आदमी कभी झूठ नहीं बोलता। फिनिक्स कोर्ट को बताता है कि यह पॉसिबल नहीं क्योंकि ऑटोप्सी रिपोर्ट के हिसाब से मिया की मौत सर पे घाव लगते ही तुरंत हुई थी। तो उस पर माइल्स कहता है वो पुराना रिपोर्ट है, नए दूसरे रिपोर्ट के हिसाब से सर पे घाव लगने के बाद भी मिया कुछ मिनटों तक जिंदा थी। तो उसी वक्त उसने अपने खूनी का नाम पेपर पे लिखा। अब रॉबर्ट को विटनेस के तौर पे कोर्ट में पेश किया जाता है। रॉबर्ट रिपोर्टर है। वो नाम सुन के माया को याद आता है कि पंद्रह साल पहले उस डी एल सिक्स केस का न्यूज आर्टिकल भी इसी रॉबर्ट ने लिखा था। रॉबर्ट बताता है कि वो उसके होटल की विंडो में खड़ा था तो उसने माया को उस एंटीक घड़ी से मिया का मर्डर करते हुए देखा। फिनिक्स रॉबर्ट से पूछता है, तुम्हें कैसे पता चला ये एंटीक पीस दरअसल एक घड़ी है जो किसी भी एंगल से घड़ी नहीं लगती? रॉबर्ट बताता है वो पहले भी इस एंटीक घड़ी को शॉप में देख चुका है। वो आगे बताता है कि उसने मिया के ऑफिस से कांच के फूटने की आवाज सुनी और वो विंडो में आया। दरअसल लाइट स्टैंड गिर के फूटा था। फिनिक्स पूछता है कि तुमने कांच के फूटने की आवाज सुनी और बाद में तुम विंडो में आए तो तुम्हें कैसे पता चला जो फूटा वो लाइट स्टैंड था? रॉबर्ट बताता है कि उसे पहले से पता था वहाँ लाइट स्टैंड है। तो उस पर फिनिक्स उससे कहता है कि ये पॉसिबल नहीं क्योंकि तुम्हारी विंडो और लाइट स्टैंड के बीच पार्टीशन थी। तो अब माइल्स रॉबर्ट के हेल्प के लिए आता है। वो कोर्ट से कहता है कि दरअसल रॉबर्ट मिया पे नजर रखे हुए था, तो उसने मिया के मर्डर के दो हफ्ते पहले उसके ऑफिस चोरी छुपे जाके माइक्रोफोन फिट्स किए थे। तब वह वहां लाइट स्टैंड देख चुका था। पुलिस को वहां माइक्रोफोन भी मिल चुके हैं। अब फिनिक्स को समझ में नहीं आता कि वो क्या दलील पेश करे। वो डिप्रेस होता है। तो अब माया अपने शरीर में मिया की आत्मा को हेल्प के लिए बुलाती है। मिया की आत्मा फिनिक्स से कहती है उसका हाथ जिस पेपर पे है वही उसे मदद करेगा। फिनिक्स उस पेपर को पलट के देखता है तो उसे पता चलता है मरते वक्त मिया ने जिस पेपर में माया नाम लिखा था वह पेपर दरअसल उस लाइट स्टैंड का बिल है जो मिया की मौत के दो दिन पहले खरीदा गया था। तो दो हफ्ते पहले चोरी छुपे गए रॉबर्ट को वह स्टैंड वहां कैसे दिखा जो दो दिन पहले खरीदा था? फिनिक्स जज से कहता है कि दरअसल रॉबर्ट ने ही मिया का मर्डर किया है। रॉबर्ट की झूठी गवाही पे कोर्ट में हल्ला मच जाता है। जज रॉबर्ट की गवाही को खारिज करते हैं। बिना सबूतों के चलते जज माया को बाइज्जत बरी करते हैं। फिनिक्स अपनी जिंदगी का पहला केस जीतता है तो माइल्स जिंदगी में पहली बार केस हारता है। जेम्स रॉबर्ट को अरेस्ट करता है। माया फिनिक्स से कहती है कि मिया के मर्डर की लिंक पंद्रह साल पहले हुए उसके माँ के मर्डर से जुड़ी हुई है।
उस वक्त मर्डरर यानी पे इसी रॉबर्ट ने आर्टिकल लिखा था जिसमें उसने मेरी माँ की स्पिरिट थियरी को गलत बताया था। मगर इन सब मर्डर की बुनियाद वो डीएल सिक्स केस है। फिनिक्स को लगता है कि उस रात मियाँ के हाथ कोई सबूत लगा था जिस वजह से उसका मर्डर हुआ, मगर वो सबूत मियाँ ने कहाँ छुपाए हैं वो वह नहीं जानता। शायद रॉबर्ट अपने साथ उसे ले गया होगा। तो अब फिनिक्स उस पंद्रह साल पहले के डीएल सिक्स केस को स्टडी करता है। पंद्रह साल पहले एक लैंड ओनर का मर्डर हुआ जिसका इल्जाम डीएल यानी डैनी ली नाम के गैंगस्टर पे रखा गया। लैंड ओनर की बॉडी में पाई गई बुलेट्स डैनी की गन से निकली थी। इसका बैलिस्टिक रिपोर्ट उस वक्त कोर्ट में पेश किया गया था। कोर्ट की तरफ से कर्मा केस लड़ रहा था तो डैनी की तरफ से माइकल यानी माइल्स के पिता। रात को माइकल एविडेंस रूम में गन के साथ छेड़खानी करने गया यानी सबूत मिटाने गया तो एविडेंस रूम के इंचार्ज यानी के हाथों उसका मर्डर हुआ। मगर यानी को सेल्फ डिफेंस और ड्यूटी के चलते बाइज्जत रिहा किया गया। फिनिक्स केस को स्टडी कर रहा होता है कि तभी माया वहां आके उसे एक न्यूज दिखाती है। पुलिस ने मर्डर के जुर्म में पब्लिक प्रोसिक्यूटर माइल्स को अरेस्ट किया होता है। वो न्यूज देख के फिनिक्स शॉक होता है। दो बुलेट्स चलाई गई थी, गन पे माइल्स के फिंगरप्रिंट्स पाए गए। रात को डोपेंग लेक पे ये इंसिडेंट हुआ। फिनिक्स जेल में जाके माइल्स से मिलता है और उसे रिक्वेस्ट करता है कि उसकी केस लड़ने का मौका वो उसे दे, मगर माइल्स साफ मना करता है। जेम्स को माइल्स के बेगुनाह होने पे पूरा यकीन है। फिनिक्स माया के साथ डोपांग लेक जाता है तो वहां बहुत भीड़ जमा हुई है, क्योंकि एक टूरिस्ट ने यह दावा किया था कि उसने दो दिन पहले लेक में एक बड़े जानवर को देखा, तो सब लोग उस जानवर को देखने में लगे हैं। एक फ्रीलांस फोटोग्राफर लूसी तो दो दिन से वहां डेरा जमाए बैठी है। उसने उसका कैमरा ऐसा सेट किया है कि जैसे ही कोई बड़ी आवाज होती है वह ऑटोमेटिकली क्लिक करेगा। फिनिक्स को लगता है कि अगर ऐसा है तो उस कैमरा ने कल रात हुए गन फायरिंग की आवाज को जरूर क्लिक किया होगा। गन फायरिंग को डिटेक्ट करके साढ़े ग्यारह बजे कैमरा ने फोटो खींचे हैं, मगर लूसी वो फिनिक्स को देने को तैयार नहीं, वो फोटो पुलिस को देना चाहती है। फिनिक्स को पता चलता है कि माइल्स के हाथों जिस शख्स का मर्डर हुआ वो वही वकील था जिसने पंद्रह साल पहले यान्नी का केस लड़ा था, जिसका नाम हेमंड है। मतलब हेमंड की वजह से माइल्स के डैडी के कातिल को सजा नहीं हुई थी। मतलब माइल्स के पास हेमंड को मारने की वजह थी। फिनिक्स माइल्स को कन्विंस करता है कि वो उसे उसका केस लड़ने का मौका दे, क्योंकि वो उसका पुराना कर्जा उतारना चाहता है। एक्चुअली बचपन में स्कूल के वक्त एक लड़के के 380 एन चोरी हुए थे, जिसका इल्जाम फिनिक्स पे डाला गया था। सबने उसे चोर ठहराया, मगर माइल्स और हैरी फिनिक्स के साथ खड़े हुए और उसे बचाया। फिनिक्स ये बात भूला नहीं। फिनिक्स माइल्स को उस रात वाली स्टोरी पूछता है। माइल्स बताता है कि हेमंत ने उसे लेक के पास मिलने बुलाया। उसे डीएल सिक्स केस के बारे में कुछ कहना था, मगर जैसे ही बोट लेक के बीचों बीच आ गई, ऑल ऑफ अ सडन उसने गन निकाल के मुझ पे फायर किया। पहला निशाना चूक गया, मगर दूसरे फायरिंग के पहले ही किसी और ने फायर करके हेमंत को मार दिया। हेमंत लेक में गिर गया। मैंने अनजाने में वहां पड़ी गन उठाई और मेरे फिंगरप्रिंट्स उस पे आ गए। अब माइल्स का केस कोर्ट में शुरू होता है।
इस बार सरकारी वकील है कर्मा, जो आज तक कभी कोई केस हारा नहीं। कर्मा फिनिक्स को ऑल द बेस्ट कहता है। कर्मा कोर्ट में अपना पहला विटनेस पेश करता है। विटनेस होता है लूसी। लूसी बताती है कि सवा बारह बजे के आसपास जब वह लेक किनारे अपने कार में थी तो उसने गन फायरिंग की आवाज़ सुनी। उसने बाहर झांक के देखा तो बोट में दो लोग थे, तभी दूसरी फायरिंग हुई तो उसमें से एक आदमी लेक में गिर गया। लूसी कोर्ट को फोटो दिखाती है। वह दावे के साथ कहती है कि बोट में उसने माइल्स को देखा। फिनिक्स कोर्ट से कहता है कि उस रात लेक के आसपास इतना कोहरा छाया हुआ था कि दस फीट की दूरी से कुछ दिखाई नहीं दे रहा था, तो लूसी ने किनारे से ये सब कैसे देखा? फोटो में भी साफ नजर नहीं आ रहा। अब लूसी मान जाती है कि उसने पॉपुलर बनने के चक्कर में झूठी गवाही दी। तो अब कर्मा जज से कहता है कि उस रात बोट पे दो ही आदमी थे, एक का मर्डर हुआ है तो जाहिर है दूसरा खूनी है। उस पर फिनिक्स जज से कहता है कि जरूरी नहीं खूनी बोट पे हो, आसपास से भी कोई गोली चला सकता है और हो सकता है खुद ही हेमंड ने अपने आप को शूट किया हो, यानी सुसाइड की हो। इस नई पॉसिबिलिटी को देख के जज कोर्ट को दूसरे दिन के लिए मुलतवी करता है। तो अब फिनिक्स और माया सबूत इकट्ठा करने में लग जाते हैं। उन्हें लेक के किनारे एक घर दिखाई देता है। दोनों उस घर में जाते हैं, मगर घर में कोई नहीं होता। अब दूसरे दिन कोर्ट में कर्मा एक आदमी को पेश करता है। ये वही आदमी है जो लेक किनारे उस टूटे फूटे घर में रहता है, जो बोट रेंट पे देने का काम करता है। एक हादसे की वजह से उस आदमी की मेमोरी कुछ धुंधली हो गई है, उसे अपना नाम तक याद नहीं। अब सब उसे डोडो के नाम से जानते हैं। फिनिक्स कहता है जिस आदमी को अपना नाम तक याद नहीं उसकी गवाही कितने मायने रखेगी। कर्मा कोर्ट से कहता है कि चार दिन पहले हुआ वाकया कोई भूलता नहीं। अब डोडो कोर्ट को बताता है कि 24 दिसंबर की रात 12 बजे के बाद उसने गन फायरिंग की आवाज सुनी। तुरंत उसके बाद उसने एक आदमी को बोट से उतर के उसके घर के पास से गुजरते देखा और वह आदमी माइल्स ही था। माइल्स जाते हुए बड़बड़ा रहा था कि मैंने सोचा नहीं था कि मैं किसी को शूट करूंगा। अब माइल्स चिल्ला के कोर्ट से कहता है कि मैंने ऐसा कुछ नहीं कहा था, यह आदमी झूठ बोल रहा है। मगर फिनिक्स के पास डोडो को झुटलाने के कोई सबूत नहीं होते और इस बार मिया की आत्मा भी उसकी मदद करने नहीं आती, तो जज माइल्स को गिल्टी मान लेता है। तभी कोर्ट में हैरी आता है। अब हैरी कोर्ट को बताता है कि उस रात वह मेटल डिटेक्टर से लेक में गिरे बलून कार्टून को ढूंढ रहा था। तभी उसने गन शॉट की आवाज सुनी, मगर उसने सिर्फ एक ही गन शॉट की आवाज सुनी और वह आवाज भी उसने साढ़े ग्यारह बजे सुनी, ना कि सवा बारह बजे, क्योंकि उस वक्त रेडियो प्रोग्राम की एंकर बता रही थी कि आधे घंटे के बाद क्रिसमस शुरू होने वाला है। फिनिक्स जज से कहता है तीन गन शॉट हुए, मतलब कुछ तो गड़बड़ है। कर्मा बताता है कि मर्डर के वक्त सिर्फ दो गन शॉट हुए हैं जो लूसी के फोटो में कैद है और दोनों में टाइमिंग सवा बारह बजे की है। तो अब फिनिक्स लूसी का ही और एक फोटो पेश करता है जो साढ़े ग्यारह बजे क्लिक हुआ था, मगर उस फोटो में कुछ नहीं होता। फिनिक्स कोर्ट को बताता है कि लूसी का कैमरा साउंड सेंसर पे सेट किया गया था। साढ़े ग्यारह बजे जैसे ही गन फायरिंग हुई उसने क्लिक किया, भले उसमें कुछ शूट नहीं हुआ हो, मगर क्लिक तो हुआ था। तो साढ़े ग्यारह बजे हुआ ये गन शॉट क्या है? हो सकता है साढ़े ग्यारह बजे ही हेमंत को मार दिया गया था और उस रात बोट पे माइल्स के सामने जो था वो हेमंत नहीं, कोई और, यानी वही असली किलर था। कोयरे की वजह से माइल्स को लगा वही हेमंत है। दो गन शॉट के बाद वो बोट से लेक में कूदा और तैरते हुए किनारे आया और गायब हुआ। फिनिक्स को अब डोडो पे शक जाता है, मगर अब डोडो गायब हो चुका है। तो अब कोर्ट को तीसरे यानी आखिरी दिन के लिए मुलतवी किया जाता है। फिनिक्स जेम्स से कहता है कि माइल्स को बेगुनाह साबित करने के लिए डोडो का पकड़ा जाना जरूरी है। अब जेम्स पूरी पुलिस फोर्स को काम पे लगा देता है। फिनिक्स माया के साथ डोडो के उस घर जाता है तो वहां उसे एक नोट लिखी मिलती है जिस पर लिखा होता है, वक्त आया है, तुम्हें हेमंत से और माइल्स से अपना बदला लेना होगा जिन्होंने तुम्हारी जिंदगी बर्बाद की। डी एल सिक्स केस को मत भूलना। दोनों वो नोट पढ़ रहे होते हैं कि पीछे से कोई आके उन्हें बेहोश करता है और उनके हाथ से वो नोट लेके चला जाता है। यहाँ रॉबर्ट का भी जेल में जहर दे के मर्डर किया जाता है। फिनिक्स माइल्स से कहता है कि इन सब केस के कैरेक्टर एक दूसरे से कहीं ना कहीं कनेक्टेड है, जिनकी शुरुआत उस पंद्रह साल पहले के डी एल सिक्स केस से जुड़ी है। माइल्स बताता है डी एल सिक्स केस के वक्त जब उसके डैडी का एविडेंस रूम में मर्डर हुआ था तब वो वहां था, मगर उसे कुछ याद नहीं। उस वक्त छोटे माइल्स को लगा एविडेंस को डिस्ट्रॉय करने के इरादे से उसके डैडी उस वक्त वहां गए थे। यानी ने उन्हें पकड़ा, दोनों में हाथापाई हुई, बस इतना ही उसे याद है। माइल्स को लगता है कि जिसे दुनिया डोडो समझती है वही शायद यानी है, क्योंकि वही एक ऐसा आदमी है जो माइल्स और हेमंत से बदला लेना चाहता है। तो अब फिनिक्स यान्नी की हिस्ट्री छानने लगता है तो उसे पता चलता है कि यान्नी की वाइफ का नाम पॉली था। अब आखिरी दिन कोर्ट की कार्रवाई शुरू होती है। फिनिक्स कोर्ट रूम की तरफ जा रहा होता है कि उसे मिया के केस में पाए गए एविडेंस वापस दिए जाते हैं, जिसमें वो एंटीक पीस भी है। फिनिक्स के पास पेश करने के लिए कोई गवाह नहीं होता। तो अब जैसे ही जज अपना फैसला सुनाने जाते हैं कि तभी जेम्स डोडो को कोर्ट में पेश करता है। डोडो कोर्ट से कहता है, मैं भागा नहीं था, अपने तोते पॉली को ढूंढ रहा था। फिनिक्स डोडो से कहता है कि मैं तुम्हें तुम्हारा असली नाम याद दिलाने में मदद करता हूँ। तुम्हारा असली नाम है यान्नी। तुम्हारे हाथों पंद्रह साल पहले माइल्स के डैडी की यानी माइकल की हत्या हुई। उस केस में तुम्हारी बदनामी हुई, जिसका जिम्मेदार तुमने हेमंत को ठहराया और उसे मार दिया। फिर उसका इल्जाम माइल्स पे डाल के तुमने एक तीर में दो शिकार किए। कर्मा फिनिक्स से पूछता है, तुम्हारे पास क्या सबूत है कि यह आदमी यान्नी है? फिनिक्स बताता है कि यान्नी की वाइफ का नाम पॉली था, वही नाम यान्नी ने अपने तोते का रखा और ये तोता इंसानी भाषा बोलता है। तो अब तोते को विटनेस बॉक्स में खड़ा करने की रिक्वेस्ट फिनिक्स जज से करता है। इस बात से सब चकरा जाते हैं, मगर जज मान जाता है। फिनिक्स बड़े प्यार से तोते को खिला के पहले तो उससे दोस्ती करता है, फिर वो तोते को डोडो के बारे में पूछता है। तो तोता डोडो की बर्थ डेट, उसकी मैरिज डेट और डोडो की वाइफ की डेथ डेट को बताता है। फिनिक्स कोर्ट से कहता है कि ये तीनों डेट यान्नी की है, मगर ये कोई पुख्ता सबूत नहीं होता। तो अब तोता डोडो को यान्नी कह के पुकारता है। तोते की बातें सुन के डोडो यानी यान्नी को वह सब बातें याद आती है। अब डोडो कोर्ट के सामने स्वीकार करता है कि वही यान्नी है। वह जज को बताता है कि पंद्रह साल पहले मैंने माइकल को नहीं मारा, मगर हेमंत के कहने पे मुझे कोर्ट में झूठ कहना पड़ा कि मैंने माइकल को मारा। ऑन ड्यूटी सेल्फ प्रोटेक्शन के ग्राउंड पे मुझे रिया तो किया गया, मगर शहर में मेरी बदनामी हुई। सब मुझे मर्डरर की नज़र से देखने लगे, जिससे मेरी वाइफ पॉली को गहरा शौक बैठा और उसने सुसाइड की। मेरी दुनिया तबाह हो गई। खून न करने के बावजूद मुझ पर एक खूनी का धब्बा लग गया। मैं शौक की वजह से वह सब कुछ भूल गया। चार दिन पहले मेरे घर एक पार्सल आया, जिसमें एक गन और लेटर था। लेटर में लिखा था, मेरी बर्बादी की वजह हेमंत और माइल्स है और उन्हें खत्म करना ही मेरी जिंदगी का मकसद है। मैंने पहले हेमंत को खत्म किया, फिर उसका भेस बना के माइल्स के सामने गया और उसे हेमंत के मर्डर में फंसाया। जज यानी से पूछता है कि अगर तुमने एडवोकेट माइकल को नहीं मारा तो फिर उसे किसने मारा? तभी माइल्स कोर्ट में खड़ा होकर बोलता है कि मैंने मेरे डैडी का मर्डर किया है। हेमंत के मर्डर से माइल्स को बरी किया जाता है, मगर अब उस पर उसके डैडी माइकल के मर्डर की केस चलाने का फैसला कोर्ट करती है। फिनिक्स को लगता है कि माइल्स मर्डरर नहीं हो सकता, कुछ तो गड़बड़ है। वो ठान लेता है कि वो माइल्स को बेगुनाह साबित करके रहेगा। अब कोर्ट में माइकल के मर्डर की केस शुरू होती है। माइल्स कोर्ट को बताता है कि पंद्रह साल पहले वो अपने पिता को एक फ्रॉड एडवोकेट समझ रहा था। जब वो डी एल सिक्स यानी डैनी ली के वकील के तौर पे केस हैंडल कर रहे थे तो उस केस में डैनी से हासिल की गई गन को एविडेंस रूम में रखा गया। मेरे डैडी यानी माइकल उस गन से छेड़खानी करने के इरादे से उस रात एविडेंस रूम पहुंचे। मैं भी उनके पीछे पीछे वहां गया, मगर अचानक वहां यानी आ गया। दोनों में हाथापाई शुरू हुई। हाथापाई में वह गन मेरे हाथ लगी, उसमें दो गोलियां लोडेड थी। मैं यानी पे निशाना नहीं लगा पा रहा था, तो मैंने वह गन फेंक के यानी को मारी। गन यानी के सर से टकराते ही ट्रिगर दब गया और उसमें से बुलेट निकली, जो शायद मेरे डैडी को लगी। मैं वही बेहोश हुआ। फिनिक्स जज से कहता है कि रिकॉर्ड के हिसाब से गन में दो बुलेट्स बाकी थी, मगर इस इंसिडेंट के बाद जब गन को चेक किया गया तब उसमें एक भी बुलेट नहीं थी, मैगजीन खाली था। एक बुलेट माइकल पे चली तो दूसरी बुलेट का क्या हुआ? इसका मतलब है या तो गन दो बार फायर की गई थी या वहां कोई चौथा आदमी था जिसने बुलेट निकाली, मगर वह कौन है इसका जवाब फिनिक्स दे नहीं पाता। तो अब माया मिया की आत्मा को हेल्प के लिए बुलाती है। मिया की आत्मा फिनिक्स से कहती है कि तुम्हारी सोच सही है, सोचोगे तो हल मिलेगा। जज फिर से फिनिक्स से पूछता है कि क्यों कोई भला बुलेट निकाल के लेके जाएगा। फिनिक्स जज से कहता है कि अब तक जिन लोगों के साथ बुरा हुआ वो सब लोग डी एल सिक्स केस से कहीं ना कहीं जुड़े हुए थे। माइकल की मौत हुई, यान्नी की बदनामी हुई, मिस्टी की मौत हुई, मिया की मौत हुई, हेमंत की भी मौत हुई, माइल्स पे मर्डर के इल्जाम लगे, यहाँ तक कि रॉबर्ट की भी मौत हुई। मगर सिर्फ एक ही ऐसा इंसान है जो इस केस से जुड़ा है और अब तक क्लीन है, और वह है पब्लिक प्रोसिक्यूटर कर्मा, जो उस वक्त सरकार की तरफ से D L six case handle कर रहा था। और हो सकता है उस रात एविडेंस रूम में कर्मा भी मौजूद था और उस वक्त दूसरी गोली भी चली जो कर्मा को लगी। कर्मा जिसने अपने 40 साल के करियर में सिर्फ एक ही बार छुट्टी ली और वो छुट्टी इसलिए ली क्योंकि उस बुलेट से हुई जख्म पे वो ट्रीटमेंट ले सके। कर्मा जज से कहता है कि वह ऐसी बेबुनियाद बातों पे विश्वास ना रखे, कोर्ट में सबूतों के बलबूते पे फैसले लिए जाते हैं, बनी बनाई कहानी पे नहीं। कर्मा बताता है कि उसका कोई मेडिकल रिकॉर्ड नहीं। तो अब फिनिक्स शॉकिंगली कहता है कि अगर तुमने कोई मेडिकल ट्रीटमेंट नहीं कराई, इसका मतलब है वह बुलेट अभी भी तुम्हारे शरीर के अंदर है। कर्मा इस स्टेटमेंट पे ऐतराज जताता है। तो अब फिनिक्स हैरी से उसका मेटल डिटेक्टर लेके कर्मा की बॉडी पे घुमाता है। मेटल डिटेक्टर लेफ्ट शोल्डर पे आते ही बीप करने लगता है। तो अब कर्मा को मानना पड़ता है कि उसके लेफ्ट शोल्डर में बुलेट फंसी हुई है, मगर उस बुलेट का डीएल केस से कुछ लेना देना नहीं। अब कर्मा फिनिक्स को चैलेंज करता है कि अगर उसके पास कोई सबूत है तो वो साबित करे कि उसके कंधे में फंसी बुलेट पंद्रह साल पहले उस एविडेंस रूम में रखी गन से निकली है। अब जब एविडेंस रूम से वह गन मंगाई जाती है तो पता चलता है वह गन चोरी हो चुकी है। अब खुद जज फिनिक्स से पूछता है कि वह कैसे साबित करेगा। फिनिक्स को भी अब कोई रास्ता नहीं दिखता। तभी उसका हाथ लग के टेबल पे रखा एंटीक पीस नीचे गिरता है और वो टूट जाता है। उसमें से मिया ने छुपाई हुई बुलेट्स के रिपोर्ट्स निकलते हैं, जिस बुलेट से माइकल का मर्डर हुआ था। फिनिक्स जज से कहता है कि ये वही बुलेट है जो माइकल के बॉडी में पाई गई थी। तो अब इस बुलेट को कर्मा के बॉडी में फंसी बुलेट से मैच कर सकते हैं, क्योंकि दोनों एक ही गन की बुलेट्स है। तो अब कर्मा एक्सेप्ट करता है कि उस रात वह एविडेंस रूम में था जब माइकल का मर्डर हुआ, तब गन से निकली एक बुलेट उसके शोल्डर में घुस गई। मगर इसका मतलब ये नहीं कि मैंने माइकल का मर्डर किया, क्योंकि एडवोकेट माइकल का मर्डर करने की मेरे पास कोई वजह ही नहीं थी। वजह थी, फिनिक्स शांति से कर्मा से कहता है, क्योंकि माइकल को पता चला कि क्यों तुम 40 साल में एक भी केस नहीं हारे, क्योंकि तुम इलीगल मेथड इस्तेमाल करके एविडेंस के साथ उनके रिपोर्ट के साथ छेड़खानी करते आए, उन्हें रिश्वतखोरी से अपने फेवर में बदलते आए। वही बात तुमने डीएल केस में की। डैनी ली केस में जो गन डैनी से बरामद की गई थी वह गन तो डैनी की थी, मगर मर्डर हुए लैंड ओनर के बॉडी में जो बुलेट्स पाई गई वह किसी और गन से निकली थी। मगर डैनी को फंसाने के लिए तुमने फ्रॉड बैलिस्टिक रिपोर्ट बनवाए, जिससे कोर्ट में यह साबित हुआ कि डैनी ने अपने गन से लैंड ओनर का मर्डर किया और यही बात माइकल ने पकड़ ली। उसे अपने क्लाइंट डैनी पे भरोसा था और इसीलिए उस रात गन को चेक करने माइकल एविडेंस रूम में गया। वह उस गन का फिर से बैलिस्टिक रिपोर्ट निकलवा के लैंड ओनर के बॉडी में पाई गई बुलेट से मैच करना चाहता था। अगर ऐसा होता तो तुम्हारा झूठ पकड़ा जाता। कर्मा फिनिक्स से पूछता है, क्या उसके पास कोई सबूत है? तो अब फिनिक्स पंद्रह साल पहले के डीएल केस की उस बुलेट के रिपोर्ट्स माइकल की बॉडी में मिली बुलेट से मैच करवाता है, क्योंकि अगर ये सब बुलेट्स डैनी की गन से यानी एक ही गन से निकली है तो उन्हें मैच होना चाहिए, मगर रिपोर्ट्स मैच नहीं होते।
जिससे जज के साथ सभी शॉक होते हैं। फिनिक्स जज से कहता है कि पंद्रह साल पहले डैनी को सजा दिलवाने के लिए कर्मा ने उस वक्त हुए लैंड ओनर के मर्डर में झूठा गन बैलिस्टिक रिपोर्ट बनवा के यह साबित किया कि वह मर्डर डैनी की गन से हुआ है, मगर कर्मा की मक्कारी माइकल ने भांप ली। गन का नए सिरे से बैलिस्टिक रिपोर्ट निकलवाने के लिए माइकल उस रात एविडेंस रूम में गया। उसके पीछे पीछे कर्मा भी गया। यानी और माइकल में हाथापाई हुई तो माइल्स ने गन यानी की ओर फेंकी। यानी के सर से टकराते ही ट्रिगर दब गया। बुलेट निकली जो जाके लगी वहां खड़े कर्मा के शोल्डर पे। गुस्से में कर्मा ने मौके का फायदा उठाते हुए गन उठाई और माइकल को शूट कर दिया। किसी ने भी इतने बड़े प्रोसिक्यूटर पे शक नहीं किया। ना सिर्फ मर्डर बल्कि इलीगल तरीके से केस जीतने के जुर्म में कर्मा गुनेगार है। कर्मा कोर्ट को सफाई देता है कि मैं इलीगल तरीके से केस इसलिए जीतता था ताकि समाज के गुनेगारों को सजा हो। अगर मैं ऐसा नहीं करता तो क्रिमिनल्स खुलेआम घूमते, सब जगह अजराकता फैलती। अब कर्मा को अरेस्ट किया जाता है और माइल्स को बाइज्जत बरी किया जाता है। माइल्स फिनिक्स को थैंक्स कहता है। अब हैरी अपने इन दो दोस्तों के सामने एक राज खोलता है। वो उन्हें बताता है कि स्कूल में वह 380 एन उसने चुराए थे। फिनिक्स माया को ट्रेन में बिठा के बाय करता है, मगर दोनों की नजरें बता देती है कि अब जल्दी ही दोनों की लव स्टोरी शुरू होने वाली है। अब फिनिक्स नामचीन वकील हो जाता है तो माइल्स पब्लिक प्रोसिक्यूटर। कोर्ट में दोनों का आमना सामना होता रहता है, मगर उनकी दोस्ती में अंतर नहीं पड़ता और मूवी यहाँ खत्म होती है। मूवी कॉमिक पैटर्न में शूट की गई है तो एक अलग ही फील देती है। तो दोस्तों बताना ये डिफिकल्ट एक्सप्लेनेशन कैसे लगा, और नए व्यूअर्स को एक रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारा हौसला बढ़ाए। तो फिर मिलेंगे नई मूवी के साथ। Thanks for watching.